एक तरफ अमेरिका में घमासान मचा था कैपिटल बिल्डिंग पूरी तरह से दंगाईयों के कबजे में थी चारो तरफ से हिंसा की खबरे आ रही थी पूरे देश की जनता समवेदानिक संकट की आशंका से सहमी हुई थी लेकिन दूसरी तरफ अमरीकी राश्ट्रपती और उनका परिवार दंगो का सिधा प्रसारण देखते हुए पार्टी कर रहा था 54 सेकंड का ये वीडियो तेजी से वारिल हो रहा है इस वीडियो को खुद ट्रम्प के बेटे ने शूट किया है वीडियो में साफ नज़र आ रहा है कि पूरा परिवार जिसमें ट्रम्प, उनकी बेटी इवांका दो-तीन अलग-अलग टीवी स्क्रीन्स पर यूएस कैपिटल में हो रही हिंसा को देखते नज़र आ रहे हैं बैग्राउंड में तेज म्यूजिक भी चल रहा है ट्रम्प और इवांका तो इसमें गंभीर दिख रहे हैं जबकि उनका बेटा ट्रम्प जूनियर, उनकी गल्फरेंट किम्बरली और ट्रम्प के चीफ आफ स्टाफ मार्क मेडोज खुश नज़र आ रहे हैं अमेरिका में हुई हिंसा के लिए काफी हद तक ट्रम्प को जिम्मदार मान जा रहा था इस वीडियो के सामने आने के बाद उन पर लग रहे आरोपो को और भी बल मिला है इसके साथ ही अब ये भी साफ हो गया है कि आने वाले दिनों में ट्रम्प के मुसीवतें बढ़ सकती है